जैहिन दोस्तो शहीदे आजम भगत सिंग की जेल डायरी का एक और नया किस्सा लेकर मैं आज आया हूँ तो आईए शुरू करते हैं शहीदे आजम भगत सिंग जी की डायरी को पढ़ना यह लेटर उर्दू में लिखा गया था और यह सबसे लास्ट लेटर सबसे बाद का लेटर है भगत सिंग का जब भगत सिंग का भाई कुलतार सिंग और उनकी माता जी विद्यावती जी लास्ट टाइम भगत सिंग को मिलने जेल में आते हैं तो आप देख सकते हैं यह उर्दू में लेटर है और यहां लिखो हुआ है दिस लेटर रिटर बाई भगत सिंग टो हीज ब्रतर कुलतार सिंग फ्रों सेंटर जेल लहावर ओन थार्ड मार्च 1931 तीन मार्च 1931 को भगत सिंग ने यह लेटर लिखा था अपने भाई कुलतार स भगत सिंग की जो माता जी थी विद्यावती जी उनके साथ भगत सिंग से लास्ट टाइम मिलने आए थे जेल में तो आईए इस लेटर को पढ़ना शुरू करते हैं इसकी जो ट्रांसलेशन है वो क्या है देखिए कुलतार के नाम अंतिम पत्र सेंटर जेल लाहोर तीन मार आंस्वार अंसु देखकर बहुत दुख पहुंचा आज तुम्हारी बातों में बहुत दर्द था तुम्हारे आंसु मुझे सहन नहीं होते भगवाज सिंग कहते हैं कि तुम्हारी जो पासू है वह मुझे सहन नहीं होते बर्खुर्दार हिम्मत से विद्या प्राप्त करना मतलब स्टडि करना हिम्मत से और अपने स्वास्त का ध्यान रखना होशला रखना और मैं क्या कहूं भगज भगत सिंग बहुत ही इमोशन है इस टाइम में जब ये लेटर लिख रहा है अपने भाई की आँखों मासूं देखकर तो वो लेटर लिखता है बाद में उसे ये फिक्र है हर दम नया तर्ज जफा क्या है हमें ये शोक है देखें सितम की क्या इंतिहा है दहर से क्यों खफा रहे चरख का क्यों गिला करें सारा जहां अदू सही आओ मुकाबला करें कोई दम का महमान हूँ ऐ आले महफिल चिरागे शहर हूँ बुझना चाहता हूँ हावा में रहेगी मेरे ख्यालों की बिजली ये मुस्तेख खाक है फानी रहे या ना रहे अच्छा रुख्षत खुश रहो अहले वतन हम तो सफर करते हैं हिम्मस से रहना नमस्ते तुम्हारा भाई भगत सिंग तो यह वो आखरी लेटर है जो भगत सिंग ने अपने भाई कुल्तार को लिखा था आप दे सकते हैं यह ओरिजिनल की कोपी है उर्दुमी यह लेटर लिखा था भगत सिंग अपने भाई कुल्तार सिंग को और एक बड़ अच्छी शायरी लिखे थी कि हमें यहां शोंक है देखे सितनम की क्या इंतहा करे देहर से क्यों खफा करे ऐसा करके लिखा था और बहुत तो चीशायरी भगत सिंग करते थे और यहां पर भगत सिंग लिखते कि तुम्हारा भाई भगत सिंग तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे जादा है जादा शेर करना ताकि जो भगत सिंग का अखी लेटर पहुंच सके एंक्यू सो मच जैहिंद इंकलाग जिंदाबाद